तो तब देश फेली दौर का प्रचार चरम पर है क्योंकि मैं इस तीन दिन बाद यानि दस फरवरी को पश्चमी यूपी के 58 सीटों के लिए मद्दान होना है बिजनौर में पियमोदी की पहली फिजिकल रैली है तो योगी, अखिलेश और मैवती भी पश्चमी यूपी में आज हुंकार भर रहे हैं बार्धी जनता पार्टी जहांसा देती है, बारती जनता पार्टी ज्हूट बोलती है, बार्धी जनता पार्टी जगड़ा लगाती है दस फरवरी को 58 सीटों का संक्राम वोटिंग का काउंडाउन शुरू चरम पर प्रचार पश्चिमी यूपी में दिगजों के हुंकार दस फरवरी अब दूर नहीं जब 58 सीटों पर मतदान से जनता अगले 5 साल के लिए यूपी की सियासी शक्लों सूरत तै करना शुरू कर देगी प्रचार के लिए ज़्यादा वक्त नहीं बचा है लिहाज़ा बीजेपी की तरफ से सबसे बड़े नेता देश के प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी विजनौर में पहली फिजिकल रैली कर रहे हैं इस हाइब्रिड रैली से तीन जिले की 18 विधानसबा सीटों पर पी-एम निशाना साधिंगे मगर उनके निशाने पर कौन रहने वाला है इसका इशारा कल ही उन्होंने दे दिया था आज बी-जे-पी को अपार समरधन देख इन लोगों को अब सपने में भागवान कृष्ण की याद आने लगी है और मैंने पहले भी कहा था जो सोते रहते हैं वो सपने देखते हैं जो जाते हैं वो संकल्प लेते हैं असल में अखलिश यादव बीजेपी के राजसभासांसद हरनाथ सिंग यादव की उस चिठी पर तंसकस रहे थे जिसमें उन्होंने पार्टी नित्रित्व को योगी आदित्येनाथ को मत्रूरा से चुनाव लड़वाने की मांग की थी और कहा था कि भगवान कृष्ण ने स पूरे परिवार के साथ मत्रूरा के बांके बिहारी मंदिर पहुंची विधे विधान से पूजा पाठ किया और अपनी पार्टी की जीत का आशिरवाद मांगा डिमपल ने दावा किया कि अखलेश 400 सीटें जीत कर सरकार बनाएंगे बहराल बिजनौर की हाइपरिड रैली से पिये मोदी बिजनौर मुरादाबाद अमरोहा जिलों की 18 विधान सभाओं को टागिट कर रहे हैं इसमें 1000 लोग स्थल पर मौजूद हैं जबकि बाकी लोग वर्चुली जो रहे हैं रैली का प्रसारन बिजनौर से किया जा रहा है इसके जरिये दूसरे चरन की तीन जिलों की 21 विधान सभा सीटों में वर्चुल रैली का प्रसारन LED स्क्रीन से दिखाया जा रहा है वहीं आपको बता दें कि पहले चरन के मतदान से पहले बीजेपी और दूसरे दलों के नेता परश्चिमी यूपी के अलग-अलग जिलों में प्रचार युद को आगे बढ़ा रहे हैं सीम योगी बिजनोर में पीम की सभा के बाद मुजफर नगर के बुढ़ाना और खतौली में रैली करेंगे इसके बाद मेरट में भी उनकी जन सभा है वहीं अखलेश यादव आज दोपहर वारबजे साहरनपुर में प्रेस कॉनफरेंस करेंगे और पार्टी कार करताओं से मिलेंगे वहीं मायावती बरेली में रैली करेंगी पर्शिमी यूपी में बीजेपी का रेकॉर्ड 2014 से लेकर 2017 और 2019 में शानदार रहा है वहीं यूपी के शुनावी रण में जुबानी जंग तेज हो गई है अब हर दिन उस नए शब्द का प्रयोग हो रहा है जो पहले किसी दिन नहीं सुना CM योगी ने कब्रिस्तान का जिक्र किया तो अखिलेश यादव ने वड़का की फैक्ट्री पर सबसिटी का वादा किया मंच पर अखिलेश के सामने एक नेता का दूसरे को तमाचा दिखाना भी चर्चा में है कि मांते मांते गले में तक्ती लटाना ही पड़ेगा मुझ अप्फा नकर में गर और सुचिन कैसे नितोस नाजवान वहन की रक्सा करते करते अपने आपको बेलदान नहीं कर पाते बताओ हालों से वड़का बन सकता है श्राफ बन सकती के नियुक्त पर्शमी यूपी की जंग में योगी आदितनाथ के प्रचार अभियानों में दंगा और कब्रिस्तान जैसे मुद्दे गुँच रही हैं एक बार फिर योगी आदितनाथ मुझफर नगर और मिरत में हुंकार भरेंगे मगर अखले श्यादव अलग ही धुन में हैं आगरा में उन्होंने आलू के किसानों को वोटका की फैक्टरी बनाकर उनके उत्पात के किमत दिलाने का ऐलान कर दिया अखलेश को अंदाजा था कि बीजेपी इस पर सियासत कर सकती है लेहाज़ उन्होंने हवाला दिया कि बीजेपी के शासन में वोटका की खपत बढ़ गई है उधर अलिगार में सीएम योगी आदितनाथ ने फिर से कब्रिस्तान का मुद्धा उठाते हुए अखलेश पर नए सीरे से हमला बोला है दूसरी तरफ अखलेश यादव अभी चुनावी रैलियों में योगी आदितनाथ के गर्मे उतार देने वाले बयान का जवाब नए नए अंदाज में दे रहे हैं वह और अखले शादव पर बीजेपी चौतरफा हमला बोल रही है योगी ही नहीं ग्रह मंत्री अमित्शा भी हमलावर है अम्रुहा में वैक्सिन को लेकर शाह ने अखलेश पर कटाक्ष किया ऐसे तंस भरे बयानों के बेच चुनाव परिचार के दोरान कुछ हलके फुलके पल भी सामने आ रहे हैं आग्रा की बाव विधानसवा सीट पर परचार के लिए अखलेश आदव पहुंचे थे पार्टी के रास्ट्रिय महासचिव और पूर्व केंद्रिय मंत्री रामजी लाल सुमन भाशन का माहौल बना रहे थे इस बीच भीर जहां शूर कर रही थी वहीं जिलाद्यक्ष जितेंदर वर्मा लगातार अखलेश यादव से बाचित कर रहे थे रामजी लाल सुमन बार बार उन्हें बाचित बन करने का संकेत दे रहे थे वहीं अखलेश उन्हें अपना भाशन जारी रखने का इशारा कर रहे थे फिर अचानक रामजी लाल सुमन ने जितेंदर वर्मा पर तमाचा तान दिया ये देखकर अखलेश यादव और जितेंदर वर्मा दोनों की हसी चुट गए ये सब हसी मजाख का हिस्सा था मगर पश्चमी यूपी की जंग किसी के लिए भी आसान नहीं वोटिंग से पहले जब आखरी तीन दिन बचे हैं तब जुबानी जंग और तेज हो गई है अलिगार से अकरम खान और आगरा से अर्विन शर्मा के साथ आज तक वियो मई पश्ची मितर पिदेश बीते तीन चुटाओं में बीजेपी का दबदबा कायम रहा है मगर इस बार मुद्दे और समी करण अलग है सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या इन सब के बावजूद बीजेपी अपनी विजेपता का फिर से फैरा पाएगी अंतिम दोर में है पहले दोर का प्रचार पी-एम मोदी, योगी आधितनाद, अकलेश जैन्त की जोड़ी और मायावती के साथ ही प्रियंका गांधी भी पूरा जोर लगा रही है दस फरवरी को परश्ची मी यूपी की 58 सीटों पर वोट डाले जाएंगे शामली, मुजफर नगर, बाकपत, मेड़ट, घाजियाबाद, गौतम बुधनगर, हापोड, उलंद शहर, एहम जिले है इस बार मुकाबला दिल्चस्त है क्योंकि इस बार किसी के भी पक्ष में कोई लहर नहीं चल रही है कुछ विधानसवा सीटों को छोड़ कर, ज्यादतर सीटों पर कांटी की टकर है सभी दल अपनी अपनी जीत का दावा कर रही है मगर वोटर के मूट को भापना इस बार आसान नहीं है पहले चरण से ही भारती जनता पार्टी की हवा खराब हो रही है और तीन आते आते भारती जनता पार्टी का पता नहीं लगेगा बश्रिम से सुरुवात हो रही है पश्रिम में भारती जनता पार्टी का सूरज हमेशा कि ये डूँ जाएगा मैं सारे राजनेतिक दलों से और नेताओं से अग्रह कर रही हूँ इनकी बात करिए जनता की बात करिए ये चुनावी मैदान में बीजेपी, समाजवादी आरिल्डी गटबंधन, कॉंग्रेस और बीएसपी हैं तो वहीं OIC और चंदर शेखर आज़ाद भी मैदान में हैं मगर ये किसी न किसी का खेल बिगारते दिख रहे हैं वैसे पश्चिमी यूपी में अधिकांश सीटों पर जीत का समीकर्न या तो जाठ मुसलिम गठ जोड से बनता है या धार्मिक आधार पर वोटों के बटने से 2017 की बात करें तो जीन अठावन सीटों पर इस दफ़ा पहले चरण में वोट पढ़ेंगे उनमें से त्रिपन पर बीजेपी ने जीत दर्स की थी एस पी और बीएस पी के खाते में दो दो सीटें गई थी वहीं आरेली का एक उमिदवार जीता था जो बाद में बीजेपी में शामिल हो गया था इस बार किसान आंदुलन और लखिमपूर खीरी कान जैसे मुद्दे हावी हैं तो बीजेपी मुजफर नगर दंगों और कानुन व्यवस्था को बड़ा मुद्दा बना कर वोट मांग रही है दस फरवरी को वोटर किन मुद्दों को एहमियत देते हैं और किन हैं खारिज करते हैं यही 58 सीचों का भविशे तैय करेगा आथ तक प्योगा